हेलो फ्रेंड्स, मैं समिता आपका स्वागत करती हूँ मेरे अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ लटकन की डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने फोर इंच का स्क्वायर के दो फैब्रिक लिए हैं। इससे हम कॉर्नर से उसको नाप लेते हैं। नाप ले रही हूँ मैं थ्री पॉइंट फाइव इंच का, सेंटर से थ्री पॉइंट फाइव इंच और दोनों कॉर्नर से थ्री पॉइंट फाइव इंच का ऐसा नाप लेते हुए कपड़े को बराबर से कर ले और नाप ले और एक सर्कल का सर्कल निकालना है और इसको अच्छी तरह से कट करना है। आगे पीछे ना हो कपड़े दोनों, इसका ध्यान रखें। ऊपर का और नीचे का दोनों फैब्रिक अच्छे से बैठने चाहिए। और एक अस्तर का फैब्रिक लेते हैं और उसके बराबर से अस्तर को भी हम कट कर लेते हैं। ये हमारे लटकन के लिए फैब्रिक रेडी हो गए हैं। अब मेन फैब्रिक को रॉन्ग राइट साइड पर हम अस्तर लगते एक समोसा तैयार करेंगे। उसको टू बाय टू का मैंने एक फैब्रिक लिया है और उसके समोसे तैयार किए हैं। जितने भी आपके लटकन के लिए चाहिए उतने समोसे तैयार करने हैं। और मेन फैब्रिक पर राइट साइड पर रखते हुए इसको सिलाई से अटैच करने हैं। ये मेरे अटैच हो चुके हैं। अब इसके ऊपर हम अस्तर रखते हुए एक सिलाई बराबर से, सिलाई के बराबर से कर लेते हैं। अब इसको छोटे छोटे कट्स लगाते हैं, सिलाई ना कटे इसका ध्यान रखें। अब पलटाते हुए अस्तर के ऊपर पर सिलाई सिलाई के ऊपर अस्तर के साइड में हम एक सिलाई कर लेते हैं कपड़े को पलटाते हुए। अब कपड़े को पूरा पलटा देते हैं और यहाँ एक लेस लगाते हैं, उसको फिनिशिंग देते हैं। मैं गोल्डन लेस लगा रही हूँ, आप चाहे तो कॉन्ट्रास्ट में कोई भी लेस लगा सकते हैं कलर की। अब दोनों साइड से कॉर्नर की सिलाई हम लगा लेते हैं और बाहर निकले हुए फैब्रिक को हम अच्छी तरह से कट कर लेते हैं। ये हमारा एक लटकन का पार्ट रेडी हो चुका है। अब दूसरा ही पार्ट वैसे ही रेडी करते हैं, उसको भी समोसे लगाते हुए हुए सिलाई करते हैं। मेन फैब्रिक को राइट साइड पर लगाते हैं, राइट साइड पर रख कर हम समोसे लगाते हैं और उसके ऊपर अस्तर का फैब्रिक रखते हुए को सिलाई कर लेते हैं। इसको भी पहले जैसा छोटे छोटे कट्स लगाते हैं, सिलाई ना कटे इसका ध्यान रखें। अब पलटाते हुए अस्तर के ऊपर से हम सिलाई कर लेते हैं। अब उसको पलटाते हुए एक हम गोल्डन लेस लगा लेते हैं।
बहुत ही आसान है ये लटकन बनाना, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और बहुत यूनिक और डिज़ाइन सिंपल एंड यूनिक लगती है, दिखने को बहुत अच्छी दिखती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इसको हम डोरी से डोरी से अटैच करते हैं। ये डोरी ली है, डोरी की राइट साइड पर हम लटकन को रखते हुए डोरी अंदर की तरफ करते हुए सिलाई कर लेते हैं और उसको पक्की सिलाई कर लेते हैं और उसको अब पलटा लेते हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। दूसरा भी वैसे ही हम तैयार कर लेते हैं। उसको भी राइट साइड पर डोरी डालते हुए उसको अंदर की तरफ से करते हुए सिलाई कर लेते हैं और एक पक्की सिलाई लगा लेते हैं और बचे हुए फैब्रिक को बराबर से कट कर लेते हैं और उसको भी पलटा लेते हैं। देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइए। अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।